Hello everyone, good evening, कैसे हो? होप करता हूँ आप सब लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे UP triple C PET admit card के बारे में बात करेंगे और kvs prt result के बारे में बात करेंगे। हॉस्टल वार्डन ऑनलाइन फॉर्म की जो लास्ट डेट है आज है, इसके बारे में भी डिटेल में बात करेंगे। और बीएड वाले ओटीआर जल्दी से भर दीजिए। ओटीआर भरने का फ़ायदा क्या क्या है, कहाँ कहाँ पे आप लोग जो है ओटीआर करने के बाद जो है आवेदन कर सकते हैं। UP B Ed direct admission, UP DElEd direct admission के बारे में बात करेंगे कि कब से जो है इनके एडमिशन स्टार्ट होंगे। UP TET notification 2023, C TET notification 2023 के बारे में भी हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे। इन सभी की पल पल की लेटेस्ट ऑथेंटिक अपडेट पाने के लिए अभी कभी education with Sahil YouTube channel को सब्सक्राइब करें ताकि जो भी अपडेट आए वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से मिल सके। सबसे पहले हम बात करेंगे पेट एडमिट कार्ड के बारे में। देखिए, अगर आप लोग पेट का जो है ऑनलाइन फॉर्म फिल किए थे तो इसका जो एडमिट कार्ड है वो रिलीज हो गया है। आप लोग यूपी ट्रिपल एस सी की ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं इसका एडमिट कार्ड। लिंक अगर आपको चाहिए तो मेरे टेलीग्राम ग्रुप पर आपको मिल जाएगी। टेलीग्राम ग्रुप का नाम है education with Sahil. Link video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी हूँ, आप लोग वहाँ पे ज्वाइन हुई है और वहाँ पे आपको जो है एडमिट कार्ड की डायरेक्ट लिंक मिल जाएगी। उस लिंक के थ्रू आप लोग जो है अपना तुरंत एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, चलिए, जिन लोगों को जो है प्रॉब्लम आ रही है एडमिट कार्ड डाउनलोड करने में, वो कमेंट बॉक्स में अपना जो है डाउट क्लियर कर सकते हैं। उसके बाद जो है फाइनली kvs prt का जो रिजल्ट है वो आ गया है। अपना जल्दी से आप लोग जो है अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं, अपनी जो है इंटरव्यू की प्रिपरेशन आप लोग कर सकते हैं अगर आप लोग कट ऑफ के अंदर आ गए हैं। ओके, उसके बाद हम लोग बात करेंगे हॉस्टल वार्डन ऑनलाइन फॉर्म। देखिए, 699 पोस्ट पे जो है हॉस्टल वार्डन की जो है वैकेंसी आई है। इसमें जो योग्यता मांगी गई है ग्रेजुएशन, ठीक है, केवल ग्रेजुएशन के बेस पे आप लोग जो है इसको भर सकते हैं और इसकी जो लास्ट डेट है वो आज ही है। तो आज आपके पास मौका है, अच्छी वैकेंसी है, आप लोग भर सकते हैं इसको, ठीक है। तो फटाफट आप लोग जो है फॉर्म को भरिए, डिटेल में आप लोग नोटिफिकेशन रीड कर सकते हैं इसका। हॉस्टल वार्डन EMRS यानी कि एकलव्य मॉडल जो स्कूल होता है आदिवासियों के लिए, उसकी ये वैकेंसी है, आप लोग जो है आवेदन कर सकते हैं। इसमें जो फीस रखी गई है एस सी एस टी की जो फीस है वो जीरो है, बाकी अदर कैटेगरी की जो फीस है इसमें थोड़ा ज़्यादा है, पंद्रह सौ रुपये है। तो आप लोग अधिक जानकारी के लिए जो है EMRS का नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। अब बीएड वाले या अदर कैंडिडेट, जैसे जो लोग बीएड नहीं किए हैं तो वो लोग ओटीआर भर दें। क्यों ओटीआर भरना जरूरी है? देखिए, अगर आपके पास बीएड डिग्री है तो आप लोग ओटीआर जरूर कर लें, क्योंकि आपको जो है हफ्ते से 10 दिन के अंदर आपको बीईओ यानी कि खंड शिक्षा अधिकारी और जो है एलटी ग्रेड की वैकेंसी एंड जो है आपको जो है जीआईसी लेक्चरर की वैकेंसी आपको जो है देखने को मिल जाएगी। ये लोक सेवा आयोग जो है ये सारी भर्तियां जो है करवाता है, तो ये तीन वैकेंसी आपको देखने को मिलेंगी। तो अगर आपका ओटीआर नहीं है तो आप लोग जल्द से जल्द अपना ओटीआर भरिए। साइट बहुत स्लो चलती है तो मॉर्निंग में आप लोग ट्राई करना, इसकी साइट चलती है। ओके, 4 से 5 बजे सुबह आप लोग ट्राई करना, आपका ओटीआर हो जाएगा। ओटीआर भरना बहुत ज़रूरी है क्योंकि अभी आरओ एआरओ का फॉर्म स्टार्ट है।
ठीक है, आर ओ आर ओ की साइट सही चल रही है तो आप लोग ओ टी आर भरिए, तभी आप लोग जो है इस फॉर्म को भर पाएंगे। और डिटेल अपनी जो है सही से भरना, क्योंकि एक बार हो जाएगा, हाँ करेक्शन कर सकते हैं बट सही से अपना जो है आवेदन इसमें करना। ओ टी आर नंबर आपको तुरंत मिल जाता है फॉर्म भरने के बाद, और उसको जो है सुरक्षित रखें, वो हमेशा काम आएगा। उसके बाद जब आप लोग जैसे आर ओ ए आर ओ का फॉर्म फिल करते हैं एंड जैसे एल टी ग्रेड की वैकेंसी आती है, बी ई ओ खंड शिक्षा अधिकारी की वैकेंसी आती है, तो इसमें आपको केवल O T R number fill करना पड़ेगा, पोस्ट आपको सिलेक्ट करना पड़ता है, बस फीस आपको जो है कट करना होगा, आपका सारा का सारा फॉर्म जो है फिल हो जाएगा। ओके, और जो भी जैसे बीएड जो कैंडिडेट नहीं किए हैं तो वो भी ओ टी आर भर दें, क्योंकि जैसे आर ओ ए आर ओ की जो वैकेंसी आई है इसमें केवल ग्रेजुएशन ही मांगा गया है, तो अगर आपका ओ टी आर है तो आप लोग फिल कर सकते हैं। L T grade B E O, उसमें क्या होगा कि बीएड की डिग्री मांगी जाती है। ओके ना, तो जो बीएड से जिनका नाता नहीं है वो भी आप कर सकते हैं, ओ टी आर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। ठीक है, यूपी बीएड और यूपी डीएलएड का डायरेक्ट एडमिशन कब से होगा? देखिए यूपी बीएड का तो फिक्स है, इसका जो डायरेक्ट एडमिशन स्टार्ट हो रहा है वो स्टार्ट हो रहा है कब से? चार नवंबर से आपका होगा। कब तक होगा? नौ नवंबर तक होगा। तो जिस भी कॉलेज में आपको जो है एडमिशन लेना है वहाँ पे आप, आप लोग जो है कांटेक्ट करें, चार से नौ नवंबर के बीच अपना जो है डायरेक्ट एडमिशन ले सकते हैं। बाकी यूपी बीएड की पूल काउंसलिंग बाईस अक्टूबर से स्टार्ट हो रही है। इसमें मैंने बताया कि इसमें जो फीस वाला जो लफड़ा होता है थोड़ा ज़्यादा होता है, इसमें इकट्ठा आपको बावन हज़ार देनी पड़ती है। और अगर आपको कॉलेज नहीं मिला तो जो रिफंडेबल फीस होती है इक्यावन हज़ार दो सौ पचास, इसमें क्या होता है टाइम लग जाता है। तो इससे बढ़िया यही है कि आप लोग डायरेक्ट एडमिशन ले लेना। ठीक है, कॉलेज में बात ही करके आप लोग लेना कि हमारी स्कॉलरशिप आएगी या नहीं आएगी। तो सबसे बढ़िया है कि कॉलेज में एक बार कॉन्टेक्ट करें, जिस भी कॉलेज में आपको एडमिशन लेना है कि सर हमारी स्कॉलरशिप आएगी या नहीं आएगी डायरेक्ट एडमिशन से अगर हम एडमिशन लेते हैं तो। ओके, बाकी डीएलएड की जो काउंसलिंग स्टार्ट हो रही है फेज़ टू की, वो स्टार्ट हो रही है कब से? छब्बीस अक्टूबर से स्टार्ट हो रही है। और बहुत ही जल्द जो है पीएनपी की तरफ से एक जो है इसका शेड्यूल आएगा कि इतनी रैंक से इतनी रैंक वालों का इस दिन होगा। जब शेड्यूल आएगा तो मैं आपको जरूर से जरूर बताऊंगा, स्पेशल वीडियो इसकी आएगी। ओके, बाकी सीटेट का फॉर्म आपको जो है इसी मंथ में आपको देखने को मिल सकता है। शॉर्ट नोटिस दो से तीन दिनों में आपको देखने को मिल जाएगी। बाकी फुल इसका जो नोटिफिकेशन है सीबीएसई की तरफ से जो जारी किया जाएगा वो आपको अक्टूबर पच्चीस से तीस अक्टूबर के बीच में देखने को मिल जाएगा। और इसका जो ऑफलाइन एग्जाम होगा लास्ट दिसंबर मान के चलिए एग्जाम हो जाएगा। और यूपी टेट थोड़ा लेट होगा, इसका जो नोटिफिकेशन है डियर आपको नवंबर में देखने को मिलेगा। ठीक है, इसके अलावा कुछ भी डाउट्स रह गया हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में डाउट क्लियर कर सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो पे। Thank you so much. Channel को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं।